फ्रेंड्स, ये देखिए, आज हम सीखेंगे ये बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन। इसे आप एज ए बॉर्डर भी यूज़ कर सकते हैं या फुल cardigan में भी इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे आप चाहें तो बच्चों की frock में, बच्चों के sweater में, गर्ल्स टॉप में, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में यूज़ कर सकते हैं या इसे आप shawl में, स्टॉल में भी यूज़ कर सकती हैं। तो देखिए, आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। ये देखिए, तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको जो Fande चाहिए होंगे वो सिक्स के मल्टीपल से होंगे, प्लस टू Fande एक्स्ट्रा रखने होंगे साइड में एस स्टिच के लिए। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं ये डिज़ाइन कैसे बनेगा। ये देखिए, ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। ये इसकी फर्स्ट रो देखिए, ऐसे सारी उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। सेकंड रो है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को हम ऐसे सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, सेकंड रो कंप्लीट हो गई है। थर्ड रो है राइट साइड। इस सारी रो को ऐसे उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। रो थर्ड कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रो है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को ऐसे सीधे सीधे फंदों के साथ बुनेंगे।
ये देखिए फोर्थ रो कंप्लीट हो गई है। फिफ्थ रो है राइट साइड। अब देखिए इस रो में कैसे करेंगे। स्टार्टिंग का ए स्टिच ऐसे ही उतारेंगे, आगे दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर से दो फंदों का एक फंदा, दो बार, फिर से दो फंदों का एक फंदा। ये देखिए तीन बार दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब धागा आगे करके छः बार सीधे फंदे बुनेंगे। एक धागा आगे, दो धागा आगे, तीन धागा आगे, चार, पाँच धागा आगे और छः। फिर से दो फंदों का एक फंदा छः बार बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। धागा आगे करके छः बार एक एक सीधा फंदा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर से छः बार दो फंदों का एक फंदा, एक धागा पीछे ही रखेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः। धागा आगे करेंगे, एक सीधा फंदा एक बार, दो बार, तीन, चार, पाँच, छः। अब लास्ट में ये छः फंदे हैं, तीन बार दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। एक, दो, तीन, एक सीधा फंदा। ये देखिए रो फिफ्थ कंप्लीट हो गई है। सिक्स रो है रॉन्ग साइड। देखिए इस सारी रो को ऐसे उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए रो सिक्स कंप्लीट हो गई है। रो सेवन राइट साइड फिर से देखिए स्टिच ऐसे ही उतारेंगे जैसे हमने इसकी रो फाइव बनाई थी, वैसे ही इसकी रो सेवन भी बनाएंगे। दो फंदों का एक फंदा एक बार, दो फंदों का एक फंदा दो बार, दो फंदों का एक फंदा तीन बार। अब छः बार धागा आगे करके एक एक सीधा फंदा बुनेंगे। एक, दो धागा आगे, तीन धागा आगे, चार धागा आगे, पाँच धागा आगे, छः। फिर से छः बार दो फंदों का एक फंदा, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। फिर से छः बार धागा आगे करके छः फंदे बुनेंगे। एक धागा आगे, दो धागा आगे, तीन धागा आगे, चार धागा आगे, पाँच धागा आगे, छः। फिर दो फंदों का एक फंदा, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। फिर से छः बार धागा आगे करके एक एक फंदा बुनेंगे। एक, दो, तीन, धागा आगे, चार, धागा आगे, पाँच, धागा आगे, छः। फिर से तीन फंदे देखिए, देखिए दो फंदे बुनेंगे तीन बार। एक, दो, तीन, एक लास्ट का फंदा सीधा। ये देखिए सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई है। एट्थ रो है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को ऐसे उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, रो एट कंप्लीट हो गई है और ये डिज़ाइन देखिए ऐसे बनकर दिखने लगा है। अब फिर से इसकी वन टू एट रो बार बार रिपीट करते जाएंगे और ये डिज़ाइन ऐसे ही हमारा बनता जाएगा। देखिए इसे आप अपने किसी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friend.